नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम जानेंगे top 15 fire and safety most important full forms के बारे में, जो बहुत बार एग्जाम और इंटरव्यू के अंदर पूछी जाती है। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अधिक समय ना लेते हुए टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने पास है कि एच एस डी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो एच एस डी की फुल फॉर्म होती है high speed diesel. Next question है कि एच वी ए सी की फुल फॉर्म क्या होती है या फिर एच वी ए सी का पूरा नाम क्या होता है। तो heating, ventilation and air conditioning. Next question अपने पास में एच एम आई एस का पूरा नाम क्या होता है। तो hazardous material identification system H M I S का पूरा नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में कि आई एस ओ की फुल फॉर्म क्या होती है। तो आई से होता है इंटरनेशनल, एस से स्टैंडर्ड और ओ से होता है organisation, international standard organisation. Next question है अपने पास में कि जे एस ए की फुल फॉर्म क्या होती है। तो जॉब सेफ्टी एनालिसिस जे एस ए की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में एल ई एल की फुल फॉर्म या फिर पूरा नाम क्या होता है। तो एल से होता है लोअर, ई से एक्सप्लोसिव और एल से होता है limit. Lower explosive limit L E L की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी प्रकार से कि एल एफ एल की फुल फॉर्म क्या होती है। तो एल से लोअर, एफ से फ्लेमेबल और एल से होता है limit, lower flammable limit. Next question अपने पास में एम एस डी एस की फुल फॉर्म क्या होती है। तो एम से होता है मटेरियल, एस से सेफ्टी, डी से डाटा और एस से sheet. Material safety data sheet. कभी भी एग्जाम में पूछा जाए कि एम एस डी एस की फुल फॉर्म क्या होती है तो मटेरियल सेफ्टी डाटा शीट। हालांकि बहुत बार एग्जाम्स के अंदर ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में एन टी पी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो normal temperature as pressure N T P की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में एन एस सी की फुल फॉर्म होती है नेशनल सेफ्टी काउंसिलिंग, एनएससी की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि एन एफ पी ए का पूरा नाम क्या है। तो एन से नेशनल, एफ से फायर, पी से प्रोटेक्शन, ए से association. National fire protection association NFPA का पूरा नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनओएसए, नोसा का फुल फॉर्म होता है तो नेशनल ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एसोसिएशन। इसके बाद में है एनओएईएल की फुल फॉर्म होती है तो no observed adverse effect level. Next question अपने पास में पी ए डबल एस की फुल फॉर्म होती है। तो पी से होता है पर्सनल, ए से अलर्ट, एस से सेफ्टी और एस से system. Personal alert safety system PASS की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट और लास्ट अपने पास में है कि क्यू एम एस का पूरा नाम क्या होता है। तो क्यू एम एस की फुल फॉर्म होती है क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम। तो ये थी आज की क्लास। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।